नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है सकल ज्ञानदाता की भक्ति करें। आज के इस लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान डॉक्टर अशोक आर्य गाजियाबाद से। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों के जीवन परिचय के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट अवश्य करें। आइए आगे बढ़ते हैं, विषय की ओर चलते हैं। ईश्वर स्तुति प्रार्थना उपासना के प्रथम दो मंत्रों की व्याख्या के पश्चात हम परमपिता परमात्मा की निकटता पाने की आवश्यकता को अनुभव करने लगे हैं। इसे तृतीय मंत्र को समझने में हमें और भी बल मिलता है। यह मंत्र यजुर्वेद के पच्चीसवें अध्याय के अंतर्गत आता है। मंत्र अवलोकनीय है। या आत्मदा बलदा यस्य विश्व उपासते प्रशिषम यश्च देवा यश्च छाया अमृतम यश्च मृत्यु कस्मै देवा यह विषा विधेम। यजुर्वेद पच्चीस तेरह। इस मंत्र का अर्थ स्वामी दयानंद जी के शब्दों में इस प्रकार किया गया है। यथा जो आत्मज्ञान का दाता, शरीर आत्मा समाज के बल का देने हारा, जिसकी सब विद्वान लोग उपासना करते हैं, जिसका प्रत्यक्ष सत्य स्वरूप शासन और न्याय अर्थात शिक्षा को मानते हैं, जिसका आश्रय ही मोक्ष के सुख का दायक है, जिसका ना मानना अर्थात भक्ति ना करना ही मृत्यु आदि दुख हेतु है, हम लोग उस सुख स्वरूप सकल ज्ञान के देने हारे परमात्मा की प्राप्ति के लिए आत्मा और अंतःकरण से भक्ति अर्थात उसी की आज्ञा का पालन करने में तत्पर रहें। स्वामी जी द्वारा मंत्र के किए गए भाव के आलोक में हम मंत्र को विशाल रूप में इस प्रकार समझ सकते हैं। प्रथम, आत्मज्ञान का दाता। इस संसार का प्रत्येक प्राणी ईश्वर की सहायता के बिना अपने आप को समझ नहीं पाता, अतः स्वयं को समझने के लिए आत्मज्ञान की आवश्यकता होती है। यह आत्मज्ञान हम तब तक पा सकते हैं जब हम ईश्वर के निकट अपना आसन लगाकर उसकी स्तुति रूप प्रार्थना करते हैं। शरीर, आत्मा और समाज के बल का देने हारा परम पिता परमात्मा ने ही माता के गर्भ में हमारे शरीर की रचना की है और इसमें आत्मा का आदान किया है। इतना ही नहीं, उस प्रभु ने ही हमें उपभोग के लिए सुगंधित, रोगनाशक, बलवर्धक वनस्पतियां, मेवों का निर्माण किया है। इनका उपयोग करके हम बलवान होते हैं, एक समूह का निर्माण करते हैं जिसे समाज कहते हैं। इस कारण ही हम नित्य उसकी प्रार्थना रूप स्तुति करते हैं, जिसके सब विद्वान लोग उपासक हैं। इस आत्मज्ञान को देने वाले प्रभु को जनसाधारण तो स्मरण करता ही है, किंतु विद्वान विशेष रूप से इसकी निकटता को पाने के लिए सदा ही उसकी प्रार्थना रूप स्तुति करते हैं, जिसकी शिक्षा को मानते हैं। केवल उसकी स्तुति ही नहीं करते, अपितु उसकी परमपिता की सब शिक्षाओं को भी मानते हैं। जो परमपिता ने अपने ज्ञान अर्थात वेद दे रखी है, इन वेदों का वह स्वाध्याय करते हैं। इन शिक्षाओं पर मनन चिंतन करके जीवन का भाग बनाते हैं, जिसका आश्रय ही मोक्ष सुख का दाता है, दायक है।
इस प्रकार परमपिता परमात्मा की शिक्षाओं का पालन करने के लिए हम उस प्रभु के आश्रय में जाते हैं। उसका यह आश्रय ही हमारे लिए मोक्ष रूपी सुखों का देने वाला होता है। इसलिए हम उस प्रभु की प्रार्थना रूपी स्तुति करते हैं। भक्ति ना करना ही मृत्यु आदि दुख का हेतु होता है। ऊपर बताया गया है कि प्रभु स्मरण से ही मोक्ष रूपी सुख मिलता है। यहाँ उसके उलट बताया गया है कि जो लोग उस परमपिता का स्मरण नहीं करते, वह शीघ्र ही मृत्यु अथवा मृत्यु जैसे घोर दुखों को पाते हैं। इन दुखों को बचने के लिए ही हम नित्य प्रति नियम पूर्वक उस प्रभु की प्रार्थना रूप उपासना करते हैं। सुख स्वरूप परमपिता परमात्मा सुख स्वरूप होने के कारण सदा दुखों को बांटता रहता है, किंतु देता उसी को है जो सच्चे मन से उसको स्मरण करता है। सुख बांटता रहता है, लेकिन सुखों को देता उन्हीं को है सच्चे मन से जो प्रभु को स्मरण करते हैं। इस सब सुखों को पाने के लिए हम नित्य प्रति उस प्रभु की उपासना प्रार्थना करते हैं। अर्थात प्रभु जो है नित्य प्रति सुख बांटता है, उसकी उपासना करने से हमें सुख प्राप्त होते हैं। परमपिता परमात्मा का दिया ज्ञान वेद के नाम से जाना जाता है। अतः इस ईश्वरीय ज्ञान का स्रोत हमारा प्रभु ही है। इस ज्ञान को पाने के लिए हम नित्य स्वाध्याय करते हैं, अपने जीवन को सफल बनाने के लिए नित्य यत्न करते हैं। इस प्रकार के सकल ज्ञान को देने वाले प्रभु की हम नित्य प्रार्थना रूप स्तुति करते हैं। आत्मा और अंतःकरण से उसकी आज्ञा का पालन करें। इस प्रकार जो प्रभु हमें सब प्रकार के सुखों को, शिक्षाओं को, धनों को देने वाला है, उसका धन्यवाद करना हमारा कर्तव्य हो जाता है। इस कारण ही हम नित्य प्रति उस प्रभु के चरणों में बैठकर उसकी प्रार्थना रूप प्रस्तुति करते हैं, स्तुति करते हैं। सुख ऐश्वर्य का दाता भी है वह। एक बार हम पुनः दोहराएंगे, चिंतन करेंगे, मनन करेंगे कि हमने इसमें क्या-क्या जाना। ईश्वर जो है आत्मा और अंतःकरण से उसकी आज्ञा का हमें पालन करना चाहिए। वो सभी शिक्षाओं को, धनों का देने वाला है, इसलिए उसकी स्तुति करना, प्रार्थना करना हमारा कर्तव्य हो जाता है। सकल ज्ञान का देने वाला भी परमात्मा है, क्योंकि परमात्मा समस्त वेदों का देने वाला है, इसीलिए वेद ज्ञान का देने वाला है। वेद ज्ञान का मूल आधार है, स्रोत है, इसीलिए वो सकल ज्ञान का देने वाला है। सुख स्वरूप है परमात्मा, लगातार सुख बांटता है, इसीलिए हमें उसकी प्रार्थना करनी चाहिए, उपासना करनी चाहिए प्रार्थना रूपी, जिससे कि हम सुख को प्राप्त हों। साथ ही साथ जिसका आश्रय ही मोक्ष सुख का दायक है, अर्थात जिसका आश्रय मिलते ही मोक्ष सुख को प्राप्त होते हैं। इसीलिए ऐसे परमपिता परमात्मा की प्रार्थना रूपी उपासना हमें करनी चाहिए, जिसकी शिक्षा को मानते हैं। परमपिता ने वेद दे रखी है, वेदों में जो शिक्षाएं उनको हम सभी मानते हैं, हमारा कर्तव्य है उनको मानना। जिसके सब विद्वान लोग उपासक हैं, सामान्य लोग तो उसकी उपासना करते ही हैं, विद्वान विशेष रूप से उसका सानिध्य पाने का प्रयत्न करते हैं, उसकी उपासना करते हैं। आत्मज्ञान का दाता वह परम ब्रह्म परमात्मा ही है।
इसीलिए परमात्मा के निकटता बढ़ाने के लिए उपासना करनी चाहिए उसकी, और प्रार्थना करनी चाहिए। प्रार्थना रूपी उपासना करके उसका सानिध्य प्राप्त करना चाहिए, योगाभ्यास करना चाहिए। इसके बारे में और अधिक जानने के लिए अगर आपने पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो वो भी देखें। लगातार हमारे साथ बने रहें इस तरह के वैदिक सिद्धांतों से जुड़े हुए विषयों के लिए, प्रेरणादायक भजनों के लिए, वैदिक भजनों के लिए, वेद मंत्र भजनों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद।